varun dhawan अपनी अगली फिल्म की शूटिंग शुरू कर चुके हैं। पिछले दिनों उसका मुहूर्त हुआ था। इसे फिलहाल VD 18 नाम से बुलाया जा रहा है क्योंकि ये वरुण के करियर की 18वीं फिल्म होगी। इस फिल्म से Jawan फेम Atlee भी जुड़े हुए हैं। इस फिल्म में varun dhawan के साथ कीर्ति सुरेश, वामिका गब्बी और नाना पाटेकर नजर आएंगे। बताया जा रहा है कि ये Atlee directed Tamil film Theri का हिंदी रीमेक है, जिसे खुद Atlee ने डायरेक्ट किया था। VD 18 के लिए मेकर्स ने तगड़ी प्लानिंग कर ली है। वो इस एक्शन थ्रिलर को नेक्स्ट लेवल पर ले जाना चाहते हैं। इसके लिए इंडिया के अलावा हॉलीवुड से भी action directors को बुलाया गया है। पिंकविला की रिपोर्ट के मुताबिक हाल में वरुण ने इस फिल्म के लिए एक गाना शूट किया है। इसमें तकरीबन 100 बैकग्राउंड डांसर्स का इस्तेमाल किया गया। इस डांस नंबर को थमन एस ने कंपोज किया है, जिन्होंने बीते दिनों आई महेश बाबू की गुंटूर कारम का म्यूजिक बनाया था। इस गाने को शोभी मास्टर ने कोरियोग्राफ किया है। इन्होंने Jawan फिल्म का जिंदा बंदा गाना कोरियोग्राफ किया था। फिल्म के इमोशनल, रोमांटिक और कॉमिक सीन्स की शूटिंग पूरी हो चुकी है। अब फिल्म के एक्शन सीन्स शूट किए जाने हैं। वरुण खुद इन हिस्सों की शूटिंग का इंतजार कर रहे थे क्योंकि ये सीक्वेंस वो खुद शूट करना चाहते हैं बॉडी डबल की मदद के बिना। इन सीक्वेंसेस को रॉ रखने की कोशिश की जा रही है। प्लानिंग है कि कम से कम वीएफएक्स का इस्तेमाल करना पड़े। फिल्म के एक्शन में चेज सीक्वेंस, गन फाइट्स और hand to hand combat fights होंगे। इसी रिपोर्ट के मुताबिक जेम्स बॉन्ड से लेकर Jawan और विक्रम जैसी फिल्मों का एक्शन डिजाइन करने वाले action directors को फिल्म से जोड़ा गया है। वीडी यानी कि varun dhawan के लिए 8 action directors बुलाए गए हैं, 4 इंडिया और 4 हॉलीवुड से। आपको बताते हैं ये 8 लोग कौन-कौन हैं और किन-किन फिल्मों में काम कर चुके हैं। अनल अरसू, Sultan कैथी, सिंघम 2, किक और राउडी राठौर में काम कर चुके हैं। अनबारिवू, KGF, KGF 2, Leo, Salaar, Indian 2 और कल्कि में काम कर चुके हैं। सुनील रॉड्रिग्स, सूर्यवंशी, Jawan, शेरशाह, Pathaan, इन सब फिल्मों में काम कर चुके हैं। Yannick Ben, the family man, Khuda Haafiz, Fury, इन फिल्मों में काम कर चुके हैं। कलोयन वडनिकरों, No Time To Die, Theri, World of Z, इन फिल्मों का एक्शन सीक्वेंस शूट कर चुके हैं। मनोहर वर्मा, मद्रास कैफे, मर्दानी, Airlift, इन सभी फिल्मों का एक्शन सीक्वेंस उन्होंने शूट किया है। पनीर सेल्वन एंड ब्राउनवन अक्टूबर, इन्होंने Tomb Raider, साहो, वॉरियर, इन सब फिल्मों का एक्शन सीक्वेंस शूट किया है या कोरियोग्राफ किया है। VD 18 का स्केल बड़ा है, इसे 250 करोड़ के बजट में बनाया जा रहा है। फिल्म को Kalees डायरेक्ट कर रहे हैं। Kalees ने 2019 में आई की नाम की फिल्म डायरेक्ट की थी। इस फिल्म को Atlee, मुराद खेतानी और ज्योति देशपांडे के साथ मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। मेकर्स अगले हफ्ते एक वीडियो के साथ इस फिल्म का अनाउंस करने वाले हैं। इसका नाम जो है अगले हफ्ते अनाउंस होगा। VD 18 31 मार्च 2024 को रिलीज के लिए स्केड्यूल्ड है। तो क्या आप Atlee और varun dhawan के इस कोलैबोरेशन के लिए एक्साइटेड है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं हूं गरिमा, आप देख रहे हैं Lallantop Cinema. शुक्रिया।